सेंद्वा के देवजिरी कालोनी, इरानी कालोनी और अमबेटकर कालोनी छेतर में बनाये गए कंटेंटमेन अम बफर जोन में सोमवार को स्वास्तु इभाग ने 980 मकानों का सर्वे किया जिसमें रहने वाली 6,596 व्यक्तियों की स्क्रीनिंग की गई इसमें से 161 बुजूर्ग साहट साल के उपर के पाए गए सोमवार को वे सर्वे के दोरान सर्दी खासी से 5 लोग पिडित पाए गए महीं उनसाहट लोग भी पी एवं 47 लोग शुगर से पिडित पाए गए सेंद्वा कोरोना पोजिटिव पाए जाने के बाद स्वस्त ओकल लोटे मोथी बाग छेतर के दो भाई डाक्टर जाकरी शेक वसाकी शेक का छेतर वासियों ने पुस्पवर्सा से क्या स्वागत गर पुस्पवर्सा से स्वागत कर रहे है लोगों का अभिवादन क्या गया और सभी से कहा गया कि सोचल डिश्टेंस का पालन करते हुए गाइडलाइन्स का पालन कीजिए अल्ला आप सबकी कोरोना वाइरस से हिपाज़त करे अंजड में फरनीचर दुकान में आग लगने से लाखो रुपे का फरनीचर जलकर हुआ खाक आज तड़के शार्ट सरकीट से आग लगना बताई जा रही है रातरी में गस्त कर रहे है पुलीस जवानों की निगा दुकान पर पड़ी दुकान से धुआ उड़ता देख इसके सुज़ना तुरंत दुकान मालीक वा फायरफाइटर को की गई फायरफाइटर ने तुरंत मोखे पर पहुच कर आग पर काबू पाया आग से लाखो का नुकसान हुआ है पड़वानी सरपन्च सचिव संग ने एएसपी को सोपा ग्यापन में मांग की गई कि कुछ दिन पूर्वर आजपुर जनपत पंचायत अंतरगत ग्राम बकवाड़ी में सरपन्च सचिव के साथ ग्रामिनों द्वरा मारपिट की गई थी ग्रामिनों द्वरा निर्मान कारियों की जानकारी मांगी गई थी जो उन्हें उपलब्द भी करवा दी गई बाउजुद ग्रामिनों ने सरपंच और सची दोनों के साथ मारपिट की जिनकी गिरफतारी की मांग को लेकर वह घटना कि पुन्रावत्ती नहों इसको लेकर आज ग्यापन सुपा गया सीलावन नगर में बहर आई गोई नदी पर दो वर्स पुर्व छे करोड से अधिक की लागत से बनी बेराई डेम से गाद निकालने का काम सोमवाशे शुरू हो गया डेम निर्मान के बाद से कभी जिम्मेदार विभाग ने इसकी गाद निकालने का काम नहीं किया इसको लेकर पिछले दिनों किसानों ने छेतरे विदाहिक प्रेमसिय पटेल से शिकायत की थी अब तेज बारिश शुरू होने पर विभाग ने गाद निकालने का काम शुरू किया ही, डेम के गेट को भी दुरुस्त किया जा रहा ही। अब तेज बारिश शुरू करने का अउसर दिया जाए। जहां डाक्टर ने बच्चे को म्रद गुसित कर दिया। बडवाह वाड़ क्रमां के दो इस्थित मकान में अचानक आग लग गई। देखते ही देखते आग की तेज लप्टों ने घर में रखी सामगरी को अपनी चपेट में लेलिया। घटना की सुचना मिले पर इस्थानी अगनी शामन वहन मोके पर पहुचा जहां भारी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। लेकिन तब तक घर में रखा पुरा सामान जलकर खाक हो चुका था हालाक की आग लगने का अभी तक कारण इस्पश्ट नहीं हो पाया ही पुलिस इस मामले की जाज कर रही है।